Hello, good morning students. Welcome to today's class. Today we will discuss on objective question answers. Chapter is 5, Therapeutic Approaches. This is Dr. Rana Mujeeb, Department of Psychology, Marwari College, Ranchi. चलिए अब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारत में मानसिक चिकित्सा हेतु कब अस्पताल खोला गया? भारत में मानसिक चिकित्सा हेतु अस्पताल कब खोला गया? When was hospital opened in India for mental treatment? When was hospital opened in India for mental treatment? Answer is 1920, 1920 ईस्वी में खोला गया। अगर ये आ जाएगा कि कहाँ खोला गया था, Ranchi के किस शहर में, सॉरी भारत के, इंडिया के किस शहर में खोला गया था, तो यह Ranchi शहर में खोला गया था, जिसका नाम है केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री, जिसे सी आई पी कहा जाता है। इस केंद्रीय मनोचिकित्सालय की शुरुआत 1918 ईस्वी में हुई थी और यहाँ के चिकित्सा पद्धति, सामाजिक देखरेख और उसकी मानव अधिकारों का तरीक़ा बहुत अच्छा था, सुनिश्चित करने में ये सबसे आगे होते थे। इसलिए यहाँ अपनाई जाने वाली मानवीय दृष्टि के कारण ही आगे चलकर सरकार की नीति में परिवर्तन आया और 1920 ईस्वी में सरकारी मनोचिकित्सा, मनोचिकित्सालय का दर्जा इसे मिला। आया समझ में? तो यहाँ पे क्या है कि भारत के जो पहला मेंटल असाइलम जो खोला गया तो वो कब खोला गया? 1920 में। अब नंबर टू क्वेश्चन है, नियम में सदाचार के कितने गुण हैं? हाउ मेनी सदाचार हैव बीन, कितने सदाचार बनाए गए हैं? ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि नियम में सदाचार के कितने सदाचार बनाए गए हैं। हाउ मेनी सदाचार have been made in niyam. How many sadachar have been made in niyam. Answer is 5.
फाइव क्या क्या है? What is the five सदाचार? नंबर वन शौच, नंबर टू संतोष, नंबर थ्री तप, नंबर फोर स्वाध्याय और नंबर फिफ्थ ईश्वर प्राणिधान। शौच क्या है? आंतरिक और बाहरी शरीर की बुद्धि। संतोष सेटिस्फैक्शन होना किसी भी चीज़ को करके। तप क्या है? शरीर की कठिनाइयों को तप और साधना के द्वारा सहन करने के लिए तैयार करना, मतलब इस तरह अपने शरीर को बनाना कि किसी भी सिचुएशन में आप शारीरिक रूप से उसको कर सकें। नंबर फोर क्या है? स्वाध्याय। ये क्या है? आत्मा और परमात्मा के सही ज्ञान के लिए आध्यात्मिक रचनाओं का अध्ययन मनन करना। और लास्ट है फिफ्थ, ईश्वर प्राणिधान, ईश्वर के समक्ष अपने को समर्पित करना, क्योंकि ईश्वर ही सर्वशक्तिमान है। तो ये समझ में आ गया कि नियम में सदाचार के पांच सदाचार बनाए गए हैं: शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्राणिधान। इस इंग्लिश में भी इस यही हो होगा। अगला क्वेश्चन है, फ्रायड ने मनोचिकित्सा की किस विधि का प्रतिपादन किया है? फ्रायड ने मनोचिकित्सा की किस विधि का प्रतिपादन किया है? Which method of psychotherapy was established by Freud? Which method of psychotherapy was established by Freud? तो यहाँ क्या हो जाएगा? साइको एनालिसिस। क्यों? क्योंकि फ्रायड ने चिकित्सा में मनोगत्यात्मक चिकित्सा को विकसित किया, जिसका आधार था मनोविश्लेषणात्मक विधि। ये डिटेल से आपकी पढ़ाई हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है, व्यवहार चिकित्सा किनके द्वारा विकसित किया गया या व्यवहार चिकित्सा का प्रतिपादन किया गया? Behaviour therapy was developed by B F Skinner. Answer क्या होगा? B F Skinner. इन्होंने व्यवहार चिकित्सा को प्रतिपादित किया था। इसमें एक चीज़ आप ध्यान देंगे कि व्यवहार चिकित्सा और व्यवहारवाद ये दोनों अलग चीज़ें हैं। व्यवहार चिकित्सा हो गया उपचार करना, जिसको बी एफ स्किनर ने बनाया था, और व्यवहारवाद एक स्कूल हो गया, एक संप्रदाय हो गया बिहेवियरिज्म, जिसके संस्थापक डब्ल्यू वी वॉटसन थे।
अंडरस्टूड, क्लियर ये चीज़। अगला क्वेश्चन है, मानसिक रोगों के उपचार हेतु अनिर्देशात्मक या अनिर्देशित चिकित्सा पद्धति कौन प्रकाश में लाया है? मानसिक रोगों के उपचार हेतु अनिर्देशात्मक या अनिर्देशित चिकित्सा पद्धति कौन प्रकाश में लाया है? What does throw light on non-directive therapy or client-centered therapy? What does throw light on non-directive therapy? Answer हो जाएगा Carl Rogers. Answer is Carl Rogers. अगला क्वेश्चन है कि प्राणायाम में सांस का संचालन निहित है। प्राणायाम में सांस का संचालन निहित है। Breathing is involved in pranayama. Breathing is involved in pranayama. Answer is true. इसमें ट्रू फॉल्स करना है तो आंसर हो जाएगा सही, क्योंकि प्राणायाम जो है योगा का एक प्रकार है जिसमें श्वास या सांस को अंदर बाहर किया जाता है। अगला क्वेश्चन, व्यवहार चिकित्सा के प्रतिपादक लिंडस्ले और स्किनर थे, ट्रू और false? Right answer is true. व्यवहारवाद चिकित्सा के प्रतिपादक लिंडस्ले और स्किनर थे, ट्रू, सही है, वही थे। अब अगला क्वेश्चन से आप लोग देखिएगा कि इसको एक एक क्वेश्चन में बहुत सारा, एक एक टॉपिक में बहुत सारा क्वेश्चंस बनेगा। अब इसको मैं स्क्रीन पे भी डाल चुकी हूँ, आप लोग देख सकते हैं। इसमें क्वेश्चन आपका है कि how many types in are psychotherapy, मनोचिकित्सा के कितने प्रकार हैं। तो जब आप हायर एजुकेशन में जाइएगा तो उसके बहुत सारे टाइप्स हैं, लेकिन मेन जो है मनोचिकित्सा के तीन लोकप्रिय थेरेपी है। इन तीन थेरेपी में क्या है? पहला मनोगत्यात्मक या मनोगति चिकित्सा, dynamic therapy, sorry psychodynamic therapy based on psychoanalysis method, founder is doctor Sigmund Freud. इस तरह क्या, क्या हम आंसर होगा कि मनोगत्यात्मक या मनोगतिक चिकित्सा के प्रतिपादक कौन, कौन है? डॉक्टर सिगमंड फ्रायड। आए समझ में? ये किस, किस पे, किस विधि पे आधारित है? तो यह डॉक्टर सिगमंड फ्रायड के मनोविश्लेषणात्मक विधि पर आधारित यह मनोचिकित्सा है। समझ में आया आप लोगों को? अगला है व्यवहार चिकित्सा।
बिहेवियर और बिहेवियरल थेरेपी, इसके प्रतिपादक कौन हो गए? B F Skinner. व्यवहारवाद, सॉरी, व्यवहार चिकित्सा के प्रतिपादक कौन हैं? Who is the founder of behaviour therapy? Answer is B F Skinner. यहाँ पे क्या हो जाएगा? B F Skinner. अगला क्वेश्चन है, सॉरी, अगली थेरेपी है संज्ञानात्मक चिकित्सा, कॉग्निटिव थेरेपी। तो कॉग्निटिव थेरेपी जो है इसमें तीन थेरेपी आती, इसलिए इस इसे चिकित्सा उपागम भी कहा गया है। इसमें नंबर वन थेरेपी का नाम है rational emotive therapy, rational emotive चिकित्सा, that is called R E T. Founder is Albert Ellis, Albert Ellis. Okay, number two इस थेरेपी का है Beck's cognitive therapy, B C T, Beck का संज्ञानात्मक चिकित्सा। फाउंडर हो गए एरुन तमकीन बेक, या आपको ज़्यादातर आता है एरुन बेक। क्वेश्चन आएगा कि बेक के संज्ञानात्मक चिकित्सा के प्रतिपादक कौन थे, तो एरुन बेक। या बेक का संज्ञानात्मक चिकित्सा किस चिकित्सा से लिया गया है, तो क्या हो जाएगा? यह चिकित्सा संज्ञानात्मक चिकित्सा की एक विधि है। आए समझ में? अब इसी की तीसरी क्या है? Cognitive behavioural therapy, C B T, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा। फाउंडर इस, इसके भी कौन हो जाएंगे? डॉक्टर एरोन बेक, जिसे एरोन टेमकिन बेक भी कहते हैं। ये इसमें क्या है, ये दो थेरेपी को मिलाकर बनी हुई है, कंबाइंस is cognitive therapy, संज्ञानात्मक चिकित्सा और बिहेवियरल टेक्निक, व्यवहार तकनीक, दो, दोनों को मिलाकर के ये कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी बनी है, जिसका आज के समय में बहुत ज़्यादा यूज़ है। और इस चिकित्सा के को, को विकसित इन्होंने नाइनटीन सिक्सटीज़ में किया था। तो इस तरह से इसका क्वेश्चन क्या बन गया कि कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी या संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा के प्रतिपादक कौन है? Answer is doctor Aaron Beck. इस चिकित्सा किस ईस्वी में विकसित हुई है? एस्टेब्लिश्ड नाइनटीन सिक्सटीज़ में। और ये यह चिकित्सा किस किस चिकित्सा को मिलाकर बनी है? कंबाइंस क्या है, कॉम्बिनेशन क्या है? संज्ञानात्मक चिकित्सा और व्यवहार तकनीक को मिलाकर के कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी बनी है। ये समझ में आया आपको? तो इस तरह से इसीलिए यह जो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी है बहुत सारे मेंटल डिसऑर्डर का ट्रीटमेंट करती है। अब अगला एक, एक है मानवतावादी अस्तित्व परक चिकित्सा, ह्यूमनिस्टिक एग्जिस्टेंशियल थेरेपी। इसके फाउंडर हैं Abraham Maslow and Carl Rogers. कौन है? Abraham Maslow and Carl Rogers. यह थेरेपी भी तीन हिस्सों में बटी है, इसके भी तीन प्रकार हैं। नंबर वन है क्लाइंट केंद्रित चिकित्सा, क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी। एक चीज़ यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इस थेरेपी को एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, जिसे कहा जाता है अनिर्देशित चिकित्सा या अनिर्देशात्मक चिकित्सा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं नॉन डायरेक्टिव थेरेपी। इसका क्वेश्चन क्या होगा कि केंद्रीय क्लाइंट केंद्रित चिकित्सा का दूसरा नाम क्या है? आंसर अनिर्देशित चिकित्सा। इसका दूसरा नाम क्या है? नॉन डायरेक्टिव थेरेपी या नॉन डायरेक्टिव थेरेपी का दूसरा नाम क्या है? What is the another name of non directive therapy? तो answer is client centred therapy. Founder कौन है? Carl Rogers. विकसित कब किया, स्टेबल के एस्टेब्लिश्ड कब किया? 1940। तो क्वेश्चन अगर आएगा कि क्लाइंट सेंट्रल थेरेपी कब विकसित हुई, तो 1940s में, 1940s में। उसके बाद सेकंड थेरेपी है इसकी गेस्टाल्ट चिकित्सा, Gestalt therapy. Founder is Frederick S Fritz Perls, P E R L S, Perls, 1970। तीसरी थेरेपी से क्या है? अस्तित्व परक चिकित्सा, अस्तित्व परक चिकित्सा, एग्जिस्टेंशियल थेरेपी, उद्बो या उद्बोधक चिकित्सा, लोगोथेरेपी या उद्बोधक चिकित्सा, लोगोथेरेपी। क्वेश्चन क्या है कि अस्तित्व परक चिकित्सा को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? उत्तर हो जाएगा उद्बोधक चिकित्सा या लोगो चिकित्सा के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन एक और हो जाएगा इसमें कि उद्बोधक चिकित्सा को हम लोग और किस तरह से जान सकते हैं? तो उद्बोधक चिकित्सा का हम लोग अस्तित्व परक चिकित्सा के रूप में भी जान सकते हैं। इस थेरेपी के फाउंडर हैं विक्टर फ्रैंकल, विक्टर फ्रैंकल। तो इसमें कितना क्वेश्चन बन गया? ये ये थेरेपी भी है, पॉपुलर थेरेपी है। तो इस जो तीन थेरेपी है, मनोगत्यात्मक या मनोगतिक चिकित्सा, दूसरा व्यवहार चिकित्सा, तीसरा संज्ञानात्मक चिकित्सा। मोटा मोटी अगर देखिएगा तो मनोगत्यात्मक चिकित्सा के प्रतिपादक डॉक्टर सिगमंड फ्रायड, मनोगत्यात्मक या मनोगतिक चिकित्सा साइकोडायनेमिक थेरेपी के प्रतिपादक डॉक्टर सिगमंड फ्रायड, व्यवहार चिकित्सा के प्रतिपादक बी एफ स्किनर, व्यवहार चिकित्सा या बिहेवियर थेरेपी के प्रतिपादक बी बी एफ स्किनर। संज्ञानात्मक चिकित्सा या कॉग्निटिव थेरेपी, इसमें तीन थेरेपी है। इमो, रैशनल इमोटिव थेरेपी के प्रतिपादक Albert Ellis. Rational emotive therapy या रेशनल इमोटिव चिकित्सा के प्रतिपादक Albert Ellis. Beck cognitive therapy BCT, Beck का संज्ञानात्मक चिकित्सा, इसके संस्थापक एरोन टेमकिन बेक या Aaron Beck. Cognitive behaviour therapy CBT, इसके भी संस्थापक कौन हो जाएंगे? डॉक्टर एरोन बेक। यह दो थेरेपी से मिलकर बना है, एक कॉग्निटिव थेरेपी, कॉग्निटिव थेरेपी और एक बिहेवियरल टेक्निक। संज्ञानात्मक चिकित्सा और व्यवहार टेक्निक को मिलाकर संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा बनी है। अब अगला है मानवतावादी अस्तित्वपरक चिकित्सा। यह इस सिद्धांत के प्रतिपादक अब्राहम मैस्लो और कार्ल रॉजर्स हैं, लेकिन अलग से जब हम देखते हैं तो इसमें भी तीन तरह की थेरेपी है। पहला है क्लाइंट केंद्रित चिकित्सा, क्लाइंट सेंट्रल थेरेपी, जिसका दूसरा नाम अनिर्देशित चिकित्सा, नॉन डायरेक्टिव थेरेपी है। यहीं तक अनिर्देशित चिकित्सा, नॉन डायरेक्टिव थेरेपी, इसके फाउंडर कौन हो जाएंगे? कार्ल रॉजर्स। अलग से ये हो जाएगा कार्ल रॉजर्स 1940। इसकी नंबर टू, टू थेरेपी है गेस्टाल्ट चिकित्सा या गेस्टाल्ट थेरेपी, जिसके फाउंडर हैं Frederick S Fritz Perls 1970। Frederick S Fritz Perls आपके स्क्रीन पे भी है। और तीसरा है अस्तित्वपरक चिकित्सा, एग्जिस्टेंशियल थेरेपी और उद्बोधक चिकित्सा या उद्बोधक चिकित्सा, logotherapy. Founder is Viktor Frankl. इस तरह से आपका ये इस महा चिकित्सा उपागम का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया। इसमें बहुत सारा क्वेश्चन हो जा रहा है, आप ध्यान से देख करके आप खुद से भी क्वेश्चन इसमें बना सकते हैं। इसी तरह आज का क्लास यहीं तक, अगले क्लास में शॉर्ट क्वेश्चन आंसर होगा, शॉर्ट क्वेश्चन टाइप आंसर्स कराया जाएगा। Thank you.